Rahul Gandhi एक बार फिर से अपने बिछाए हुए जाल में फंसते हुए नजर आ रहे हैं। जी हां, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है The News पर। दरअसल Rahul Gandhi की अगर बात की जाए, जिस हिसाब से हिंडनबर्ग मामले में आक्रामक वो नजर आए और देर रात वीडियो बना करके सोशल मीडिया पर उन्होंने पोस्ट किया। बाकी हालांकि कोई मुद्दे होते हैं अगर अपने राज्यों के तो उस पर कुछ नहीं बोलते हैं, उन पर जब सवाल उठते हैं Rahul Gandhi पर तब कुछ नहीं बोलते हैं, लेकिन हिंडनबर्ग पर बहुत भरोसा है Rahul Gandhi को। लेकिन उसके बाद Rahul Gandhi विवादों में इसलिए नजर आए कि एक तरफ जहां निवेशकों को निवेश करने के लिए मना कर रहे थे भारतीय बाजार में, दूसरी तरफ खुद का खुलासा हुआ कि खुद हर महीने लगभग 9 से 10 लाख रुपया उसी भारतीय बाजार से जो है यहां पर Rahul Gandhi कमा रहे हैं। अब देखिए यहां पर मैंने क्यों कहा कि अपने जाल में फंसते हुए नजर आ रहे हैं। दरअसल Rahul Gandhi लगातार जो हमलावर हैं वो हमलावर हैं गौतम अडानी पर, और ये सब जानते हैं, मैं भी कई बार पहले आपको बता चुका हूं कि कांग्रेस जो हमलावर होती है गौतम अडानी पर, विपक्ष जो हमलावर होता है, लेकिन खुद के राज्यों में भी प्रोजेक्ट उसी गौतम अडानी को दिए जाते हैं, अडानी ग्रुप को ही वो प्रोजेक्ट दिए जाते हैं। तो ये इनका दोहरा चरित्र, दोहरे मापदंड की राजनीति जो है वो यहां पर खुलकर जनता के सामने आ चुकी है। लेकिन अब इस बार हमला किया गया है बीआरएस, भारत राष्ट्र समिति के जो एक्टिंग इस समय चीफ हैं उनकी तरफ से केटीआर, केटी रामाराव के नाम से जिनको जाना जाता है, उन्होंने दरअसल मंगलवार को Rahul Gandhi पर, कांग्रेस पर बड़ा हमला बोला है और कहा है कि ये इनका दोहरा चरित्र है। दरअसल इन्होंने कहा कि डबल स्टैंडर्ड दिखा रही है कांग्रेस पार्टी और कंपैरिजन दिखाया कि कांग्रेस का जो एटीट्यूड है अडानी ग्रुप के लिए राष्ट्रीय स्तर पर और कांग्रेस का जो एटीट्यूड है अडानी ग्रुप के लिए तेलंगाना में। हाल ही में दरअसल क्या हुआ, तेलंगाना में बीआरएस की सरकार हट गई, कांग्रेस की सरकार बनी। जो चुनाव हुए थे विधानसभा चुनाव दिसंबर महीने में, जिसके नतीजे आए और उसके बाद कांग्रेस सरकार बनी, रेवंत रेड्डी मुख्यमंत्री बने। अब यहां पर कांग्रेस ने कहा है कि नेशन वाइड 22 अगस्त को वो प्रोटेस्ट करेंगे हिंडनबर्ग मामले में। हिंडनबर्ग मामले में कांग्रेस प्रोटेस्ट करेगी, लेकिन Rahul Gandhi जाकर के मिलते हैं तारिक रहमान से, सीक्रेट मीटिंग करते हैं, जिसने प्लान किया था एक हिसाब से असैसिनेशन शेख हसीना का, उससे सीक्रेट मीटिंग करके आते हैं लंदन में। उस पर कांग्रेस कुछ नहीं करेगी। विपक्षी राज्यों में क्या हो रहा है, पश्चिम बंगाल में क्या हो रहा है, उस पर कांग्रेस कुछ नहीं करेगी। लेकिन हिंडनबर्ग जिस पर लगातार सवाल उठे उस पर भरोसा है कांग्रेस पार्टी को, इससे इनका आचरण समझ में आता है, उसके लिए प्रोटेस्ट करने जा रहे हैं 22 अगस्त को। इसी को लेकर के यहां पर कहा गया केटीआर की तरफ से कि कांग्रेस जो है यहां पर नेशन वाइड प्रोटेस्ट बुला रही है हिंडनबर्ग मामले में, लेकिन अगर हम देखेंगे ये डबल स्टैंडर्ड है इनका। और उन्होंने कहा कि अगर अडानी जो है वो गलत है, क्योंकि कांग्रेस लगातार यही हो हल्ला मचा रही है, अडानी गलत है, अडानी तो Modi का दोस्त है, तो फिर सरकार बनने के तुरंत बाद सबसे पहले गौतम अडानी को तेलंगाना में क्यों बुलाया गया और इन्वेस्टमेंट क्यों की गई? जी हां, ये सवाल यहां पर उठ रहा है। आपको याद दिला दूं कि अडानी ग्रुप को जनवरी महीने में ही, दिसंबर में नतीजे आए, सरकार बनी, रेवंत रेड्डी ने शपथ ली मुख्यमंत्री पद की, कांग्रेस ने अपने बहुमत पर सरकार बनाई, दिसंबर हुआ, जनवरी होते ही बुलाया गया इन्वेस्टमेंट के लिए किसको? गौतम अडानी को।
और एक दो नहीं बल्कि चार एग्रीमेंट किए, फोर एग्रीमेंट्स। और कितना पैसा इन्वेस्ट करने के लिए बोला गया गौतम अडानी को? एक दो करोड़ नहीं, बारह हजार चार सौ करोड़ रुपया मल्टीपल सेक्टर्स में। यानी कि जहां आपकी सरकार है वहां आपको गौतम अडानी की जरूरत है, वहां गौतम अडानी आपके लिए सही हैं, वो आकर के इन्वेस्टमेंट करेंगे, वो कहीं ना कहीं इकोनॉमी को ग्रो अप करेंगे उस राज्य की। लेकिन भारत के परिप्रेक्ष्य की अगर बात की जाए तो यहां पर गौतम अडानी गलत हो गए, और वो हिंडनबर्ग शॉर्ट सेलर कंपनी जो लगातार विवादों में रही है वो कांग्रेस के लिए सही हो गई, वो Rahul Gandhi के लिए सही हो गई। कमाल विडंबना है। देश सब कुछ जानता है, जनता सब कुछ जानती है आपके आचरण के बारे में। तो इसीलिए अब ये केटीआर जो है वो सवाल उठा रहे हैं कि क्या Rahul Gandhi ने तेलंगाना के मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी को बोला कि आप जो है अडानी ग्रुप का इन्वेस्टमेंट जो है उसको वापस ले लो, रोल बैक कर दो उसको, ये तो गलत है, ये तो Modi के दोस्त हैं, ये फर्जीवाड़ा करते हैं। कमाल का दोहरा चरित्र दिखा रहे हैं Rahul Gandhi, और मुझे समझ नहीं आती इनके कार्यकर्ताओं की जो कहते हैं Rahul Gandhi अब मैच्योर हो गए, Rahul Gandhi अब जो है वो Modi को टक्कर दे सकते हैं, Modi डरने लगे हैं Rahul Gandhi से, Rahul Gandhi का कद इतना बड़ा हो गया है, बहुत बड़े नेता वो बन गए हैं। जबकि एक बेसिक सी चीज, बेसिक सी चीज का उनको ध्यान नहीं है कि खुद की सरकारों में तो हम गौतम अडानी को बुला करके प्रोजेक्ट दे रहे हैं और राष्ट्रीय स्तर पर हम उसी अडानी को गाली दे रहे हैं। जब राजस्थान में कांग्रेस की सरकार थी तब साठ हजार करोड़ के प्रोजेक्ट दिए गए थे गौतम अडानी को। हिमाचल प्रदेश में सरकार बनी, सबसे पहले बुलाया गया गौतम अडानी को कि वहां जो दो सीमेंट फैक्ट्रियां बंद हुई है ताकि वो सुचारू रूप से चल सके। पोर्ट का प्रोजेक्ट आप ही की साथी mamata banerjee टीएमसी इसी विपक्षी दल में शामिल, वो पोर्ट का प्रोजेक्ट किसको देती है बुला करके? गौतम अडानी को। सब तो गौतम अडानी को बुला रहे हैं, लेकिन अगर गौतम अडानी इजराइल में जाकर के कुछ काम करते हैं, श्रीलंका में जाकर के काम करते हैं, ये किसको पसंद नहीं आता है? विदेशी ताकतों को पसंद नहीं आता है कि कैसे गौतम अडानी का वर्चस्व अगर वहां होगा तो भारत का वर्चस्व बढ़ेगा। ऑब्वियस सी बात है, विदेशी ताकतें ये नहीं चाहेंगी कि भारत का वर्चस्व आगे बढ़े, लेकिन कांग्रेस का बड़ा इंटरेस्ट है इस चीज में। कांग्रेस भी वो सुर में सुर मिलाती है जो विदेशी ताकतों को चाहिए कि भारत का वर्चस्व जो है आगे ना बढ़े। अपने राज्य में उनको कोई तकलीफ नहीं है, जहां पर सरकार है वहां ओके है सब, वहां सब चलेगा। लेकिन हां, इजराइल में जो है पोर्ट लिया गया गौतम अडानी की तरफ से, सबसे ज्यादा दर्द चाइना को हुआ, अमेरिका को हुआ। श्रीलंका में लिया गया, सबसे ज्यादा दर्द चाइना को हुआ। तो ये कनेक्शन कहां से जुड़ रहा है? ये एमओयू क्या साइन हुआ था कांग्रेस पार्टी और कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के बीच में? वो देश जानना चाहता है, उसके बारे में कभी बताएगी कांग्रेस पार्टी? बाईस को तो आ जाएंगे हिंडनबर्ग के मामले में ये नेशन वाइड प्रोटेस्ट करने, लेकिन उसके बारे में नहीं बताएंगे। बहरहाल फिर आगे KTR ने लगातार कई सवाल उठाए। उन्होंने कहा कि ये क्या है, मतलब आप अपने हिसाब से आपकी ये दृढ़ निश्चय है, आत्मविश्वास है, क्या क्या माने इस चीज को हम कि यहां पर तो आपको तेलंगाना में उनको बुलाना है, बारह हजार से ऊपर, बारह हजार करोड़ से ऊपर के प्रोजेक्ट आपको देने हैं गौतम अडानी को, चार चार एग्रीमेंट करने हैं उनके साथ, लेकिन वही देश में होगा तो उसमें आपको दिक्कत है। बहरहाल आगे उन्होंने ये भी जो है ऐड किया कि बीआरएस जो है वो तेलंगाना के फ्यूचर के लिए तो खड़ी है, लेकिन क्या कांग्रेस तेलंगाना के फ्यूचर के लिए खड़ी है? क्या कांग्रेस स्टैंड लेती है तेलंगाना के फ्यूचर के लिए? बहरहाल तो यहां पर ये KTR ने जो है केवल इस मामले में नहीं कहा है, इस मामले में केवल सवाल नहीं उठाए हैं। तेलंगाना में कांग्रेस सरकार ने पिछले आठ महीने में पचास हजार करोड़ रुपए से अधिक का कर्ज उठाया है और बीआरएस के कार्यकारी अध्यक्ष के टी रामाराव ने इस पर भी जो है यहां पर सवाल उठाए हैं। कहा कि ये बाकियों को कहते रहते हैं, खुद तो पचास हजार करोड़ का कर्ज पिछले आठ महीने में उठा चुके हैं जब से सरकार बनी है कांग्रेस की। और पूर्व मंत्री ने यह भी कहा कि यह कर्ज जो है सरकार द्वारा भी एक बुनियादी ढांचा परियोजना शुरू किया जाना था। और उन्होंने कहा कि कांग्रेस ने बीआरएस के बारे में झूठी और अर्ध सत्य बातें फैलाई। और KTR ने सोशल मीडिया पोस्ट में कहा कि कांग्रेस 2023 में 5,900 करोड़ रुपए से अधिक राजस्व जो है अधिवेश लाने के लिए परिवर्तन ला रही है और उन्होंने आठ महीने के भीतर पचास हजार करोड़ रुपए के कर्ज का आंकड़ा पार कर लिया है, वह भी एक बुनियादी ढांचा परियोजना के बिना। इस आश्चर्यजनक दर से मुझे लगता है कि अगले कुछ वर्षों में चार पांच लाख करोड़ का अतिरिक्त कर्ज और बढ़ जाएगा तेलंगाना के ऊपर। अब इस बारे में कुछ बोलेंगे Rahul Gandhi? फिर बोलते रहते हैं हमारे साथ जो है गलत हो रहा है, ध्यान नहीं देती है सरकार, विपक्षी जहां पर सरकारें हैं उस तरफ ध्यान नहीं दिया जाता है। ये क्या है? आठ महीने में पचास हजार करोड़ का कर्ज। बहरहाल तो Rahul Gandhi जब से उन्होंने वो वीडियो बनाई है और लगातार जो है विवादों के घेरे में हैं, क्योंकि एक तरफ वो भारतीय निवेशकों को कहते हैं कि बाजार में निवेश, बाजार में इन्वेस्ट मत करो, पैसा डूब जाएगा, मार्केट क्रैश हो जाएगी, जबकि खुद का चार करोड़ तैंतीस लाख रुपया लगा हुआ है और पिछले पांच महीने में उससे छियालीस लाख से ज्यादा रुपए खुद Rahul Gandhi कमा चुके हैं। और अब इनका ये डबल स्टैंडर्ड एक बार फिर से, और ऐसा नहीं है पहले कभी एक्सपोज नहीं किया गया, हमने भी कई बार ये एक्सपोज किया है विपक्ष का डबल स्टैंडर्ड गौतम अडानी के प्रति। देश का कोई उद्योगपति अगर आगे बढ़ रहा है, दुनिया की बाकी विदेशी ताकतों को दिक्कत होगी इससे, कांग्रेस भी उनके साथ कदम ताल करते हुए आगे बढ़ रही है। बहरहाल क्या कहना है आपका इस पूरे मामले पर, इस पूरी खबर पर आप जरूर हमारे कमेंट बॉक्स में Share करें और बने रहें The News के साथ। धन्यवाद।